नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सुमित चौधरी। दिल्ली में चुनाव हो या फिर BJP की सरकार बने, ये सवाल हर उस शख्स के जहन में है जो क्या राजनीति से और साथ ही साथ या फिर दिल्ली का बाशिंदा है। सवाल यह है कि क्या दिल्ली इस वक्त चुनाव के लिए तैयार है, और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि अगर सरकार बनती है तो BJP किस तरीके से अपनी सरकार बनाएगी, वो कौन से समीकरण होंगे जिसे लेकर BJP सामने आएगी। लेकिन क्या कुछ होगा इस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको दिल्ली के सियासी हालचाल पर एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
केजरीवाल का एक और दांव फुस। दिल्ली में सरकार बनेगी या चुनाव? दिल्ली में सरकार बनने को लेकर हर बार लगता है कि अब मामला सुलझ जाएगा, लेकिन हर बार ये मामला उलझा का उलझा रह जाता है। दिल्ली में सरकार बनाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने 10 अक्टूबर तक सुनवाई टालकर एक बार फिर इस मुश्किल को थोड़ा बढ़ा दिया है। दिल्ली सरकार को लेकर अब अगली सुनवाई 10 अक्टूबर को होगी और उस सुनवाई में आम आदमी पार्टी के स्टिंग ऑपरेशन का वीडियो भी पेश किया जाएगा।
सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है हम उसको सिर माथे पर रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट इस देश के सर्वोच्च संस्था है और हम शोएब इकबाल के साथ कोई मीटिंग तय नहीं है। शोएब इकबाल जी क्या बोल रहे हैं शोएब इकबाल बेहतर जानते हैं, लेकिन BJP को रोकने के लिए हम किसी भी हद तक जाएंगे।
सुप्रीम कोर्ट में सरकार की तरफ से कहा गया कि उपराज्यपाल नजीब जंग ने कई तरह के सुझाव देते हुए राष्ट्रपति को एक चिट्ठी लिखी है, जिसका जवाब फिलहाल नहीं आया है। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने जवाब का इंतजार करने के लिए सुनवाई को 10 अक्टूबर तक के लिए टाल दिया। कोर्ट के मुताबिक ये फैसला जनता के हित में किया गया है। कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर जनता सरकार बनवा सकती है तो बनवाए, नहीं तो चुनाव करवाए जाएंगे। आप नेता अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल नजीब जंग पर पलटवार करते हुए कहा कि वो दिल्ली में BJP की सरकार बनाना चाहते हैं। केजरीवाल ने यह भी कहा कि जब BJP खुद ये लिख के दे चुकी है कि उसे दिल्ली में सरकार नहीं बनानी, तो फिर नजीब जंग की इस चिट्ठी का क्या मतलब है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से जहां आपको बड़ा झटका लगा है, तो वहीं दूसरी पार्टियां इस फैसले के पक्ष में दिख रही हैं।
एक महीने का आगे का समय दिया है। जहां तक आम आदमी का सवाल है कि हमको सरकार नहीं बनाने देने के लिए बुलाना चाहिए, वो ये कहने वाले कौन होते हैं? क्या उन्होंने सेकंड लार्जेस्ट दल होने के नाते दिल्ली में सरकार नहीं बनाई?
कोर्ट के इस फैसले के वक्त आप नेता अरविंद केजरीवाल खुद मौजूद थे, जो अपनी पार्टी के जरिए कराए गए स्टिंग ऑपरेशन को भी जमा करवाना चाहते थे। इस बारे में उनके वकील ने कोर्ट में हलफनामा देने को भी कहा।
लेकिन कोर्ट ने इस वक्त स्टिंग ऑपरेशन की बात को यह कहते हुए शामिल करने से मना कर दिया कि इस वक्त दिल्ली सरकार का मामला जिस मोड़ पर है, वहाँ इस वीडियो को शामिल नहीं किया जा सकता। इस फैसले से आपके लिए जो मुश्किल आ गई है वो ये कि BJP और उपराज्यपाल को अब एक महीने की मोहलत मिल गई है और इस दौरान तख्ता किसी भी तरफ पलट सकता है। सुदर्शन न्यूज के लिए गणेश पाठक के साथ मोहित शर्मा की रिपोर्ट।
तो कौन से सियासी समीकरण BJP की तरफ से सामने आएंगे, चुनाव होने चाहिए या नहीं, ये बड़ा सवाल इस वक्त दिल्ली की जनता के सामने है। काफी लंबा वक्त इस वक्त दिल्ली की जनता बिना सरकार के बिता चुकी है, लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से लगातार ये आरोप लगाया जा रहा है कि BJP नई जोड़ तोड़ की राजनीति करने वाली है, जिसमें खरीद फरोख्त भी होगी और इसीलिए किसी भी हद तक जाने को आम आदमी पार्टी तैयार है कि BJP को सत्ता में आने से रोका जाए। लेकिन सवाल यह है कि अगर BJP सत्ता में आएगी तो कौन से सियासी समीकरण के साथ आएगी, और साथ ही साथ और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि बाकी विकल्प दिल्ली में सरकार के लिए क्या बनते हैं। बहुमत के लिए 34 सीटें जरूरी हैं, जिसमें BJP के पास 29 सीटें, आम आदमी पार्टी इस वक्त 27 के साथ है, Congress के पास 8 और अन्य 3। अगर फॉर्मूले की को देखा जाए, समझा जाए किस तरीके से यहां पर सरकार बन सकती है, अगर Congress यहां पर बहिष्कार कर रही है फॉर्मूला नंबर 1 का, तो अगर सदन अगर बात की जाए तो तीन फॉर्मूले यहां पर सामने आ रहे हैं, जिसमें यदि Congress सदन में बहिष्कार करती है तो सदन में Congress के जाने के बाद उनसठ सीटें होंगी और बहुमत के लिए तीस सीटें चाहिए। BJP और रामवीर शौकीन मिलकर ये तीस का बहुमत प्राप्त कर सकते हैं, यानी BJP की सरकार बन जाएगी। फॉर्मूला नंबर दो की अगर हम यहां पर बात करें तो इसमें आम आदमी पार्टी चुनाव के नाम पर वॉकआउट करती है तो सदन में 40 सीटें बचेंगी, बहुमत के लिए 21 के आंकड़े की जरूरत पड़ेगी, BJP के पास उनतीस है, तो जाहिर है आराम से BJP अपनी जो सरकार है वो यहां पर बना सकती है। Congress यदि आपको समर्थन करती है तो सदन में सड़सठ सीटें हैं, बहुमत के लिए चौंतीस सीटों की जरूरत पड़ती है। यदि BJP शौकीन और बिन्नी मिलकर इकतीस के आंकड़े तक पहुंचते हैं तो बहुमत के दूर हैं, लेकिन आप और Congress मिलकर पैंतीस के जादुई आंकड़े को पार पहुंचा सकते हैं, यानी तब आम आदमी पार्टी और Congress और साथ ही साथ निर्दलीय लोग मिलकर सरकार यहां पर बना सकते हैं। तो ये तीन वो फॉर्मूले हैं जिसके जरिए सत्ता जो है दिल्ली में आ सकती है, लेकिन अभी भी इन तमाम फॉर्मूले में से एक भी फॉर्मूला ना तो BJP की तरफ से सामने रखा गया है और ना ही आम आदमी पार्टी, Congress या जो निर्दलीय विधायक हैं उनकी तरफ से भी ये तमाम चीजें साथ नहीं आई। और वहीं कुछ चर्चाएं उपराज्यपाल नजीब जंग की चिट्ठी की भी है, जिसमें कहा गया है कि BJP को निमंत्रण दिया जा सकता है। लेकिन सवाल यह है कि अगर निमंत्रण दिया जाता है तो BJP कौन सा वो सूत्र होगा जिसे लेकर यहां पर सामने आएगी और दिल्ली की जनता को यहां पर सरकार मिलेगी। बहरहाल इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ खास मेहमान मौजूद हैं, उनका परिचय आपसे कराते हैं। दिनेश प्रताप सिंह हैं BJP की तरफ से, विनोद कुमार बिन्नी पूर्व नेता रहे हैं आम आदमी पार्टी के अंदर, वो कुछ देर बाद मुझे ज्वाइन करेंगे। कृपा शंकर शर्मा Congress की तरफ से कुछ देर के बाद हमें ज्वाइन करेंगे और इस वक्त उमेश लीडर जो बाप के हैं वो भी हमारे साथ हैं, उनसे हम चर्चा करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर जो सियासी समीकरण यहां पर बनाए जा रहे हैं वो किस तरीके के हैं। उमेश जी, मैं आपसे सबसे पहले आपसे जानना चाहता हूं, जो सियासी समीकरण यहां पर रहे हैं वो क्या दर्शा रहे हैं? इस वक्त दिल्ली की जनता को यहां पर सत्ता मिलेगी या नहीं मिलेगी?
पहली बात तो मैं बताऊं आपको, दिल्ली को इस समय सत्ता की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे काम जो होने हैं जनता के लिए, जनता की भलाई के लिए, वो बहुत ज़रूरी है सरकार बने, एक, एक स्थायी सरकार बने। इसके लिए BJP को, BJP क्योंकि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, उसको आ, आना ज़रूरी था। लेकिन यहाँ पर एक आम आदमी पार्टी ने एक स्टिंग किया है। स्टिंग करने के बाद एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया है कि यहाँ पर डिस्टर्ब किया है BJP को, जबकि उनके इस स्टिंग में कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि लगे कि जनता को या माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आज उसे खारिज कर दिया है। इस बात को लेकर के मैं ये कहना चाहूँगा कि सरकार एक बने, स्थायी सरकार बने, ठो, ठोस मजबूत काम हो, जनता के लिए काम हो, जिसके सरकार बनाई जाती है।
नहीं, यहां पर जिस तरीके के सियासी समीकरण सामने आ रहे हैं, इसमें चुनाव की परिस्थितियां हैं या नहीं? चुनाव होने चाहिए या BJP को सरकार बनानी चाहिए?
मुझे नहीं लगता कि जनता को इतना ये सब चुनाव का जो खर्चा वहन करने की ज़रूरत है। अगर जिसके पास भी बहुमत के लिए आंकड़े हैं वो जुटाए अपने आप, अपने हिसाब से।
हम्म
BJP चाहती है तो BJP जुटाए। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आम आदमी पार्टी अंदर अंदर कोशिश में लगी हुई है कि किस तरह जोड़ तोड़ करके फिर दोबारा से वो सत्ता हासिल करें, जो कि उन्होंने पिछले दिनों छोड़ दी है। तो इस तरह से लग रहा है कि भाई किस तरह से हम इन पर कीचड़ उछालें और अपनी सरकार बनाएं या BJP को कलंकित करें कि भाई नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। कोशिश तो वो कर रहे हैं लगातार कि किस तरीके से हमारी सरकार बन जाए और हम फिर दोबारा से अपने जो खोई हुई ज़मीन है वो वापस पालें।
तो सवाल यही है कि BJP किस तरीके से सत्ता में वापसी करेगी और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि यहां पर Congress और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी अपनी यहां पर किस तरीके से तलाश करेगी। एक छोटा सा ब्रेक हम यहां पर ले रहे हैं, लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही है कि दिल्ली की जनता को यहां पर किस तरीके से सियासत मिलेगी और सवाल यह भी है कि आखिर ये तमाम पार्टियां किस तरीके की राजनीति यहां पर करने वाली हैं। एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं।
तो सबसे बड़ा सवाल जो इस वक्त दिल्ली की जनता के सामने है वो ये है कि सरकार मिलेगी तो किसकी मिलेगी और सरकार बनेगी तो कैसे बनेगी। इस चर्चा में मेरे साथ विनोद कुमार बिन्नी, जो पूर्व आप नेता भी रहे हैं, बागी हैं और इस वक्त दिल्ली से विधायक हैं, मेरे साथ हैं। बिन्नी साहब, सवाल जो है सबसे बड़ा इस वक्त जनता के सामने ये है, आम आदमी पार्टी हो या BJP हो या Congress हो, जो सवाल उनके सामने नहीं है शायद जनता के सामने ज्यादा बड़ा है कि उन्हें क्या मिलने वाला है, आखिर सरकार किसकी मिलेगी। इतना ज्यादा लंबा वक्त बीत चुका है, विकल्प अब क्या बचते हैं? BJP सरकार बनाएगी तो कैसे बनाएगी, कौन से सियासी समीकरण है, मैं यहां पर दिनेश जी से जरूर पूछूंगा, लेकिन सवाल यह है कि आखिर अब विकल्प क्या है?
दरअसल मैं बता दूं कि विकल्प सिर्फ दिल्ली में देखो आज की स्थिति ऐसी है कि किसी के पास भी स्पष्ट बहुमत नहीं है।
हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी के लोग ज़्यादा बेहतर तरीके से बता पाएंगे उनके पास कौन सा गणित है, किस गिनती के हिसाब से वो सरकार बनाना चाहते हैं, जो चर्चा पिछले दिनों चल रही है।
हम्म।
लेफ्टिनेंट गवर्नर ने अपनी संविधान के दायरे में रहते हुए सबसे बड़ी पार्टी को ज़रूर बुलाने की बात की है और राष्ट्रपति से बात की है कि हम उनको बुला के एक मौका देना चाहते हैं कि वो अपना अपना बहुमत सिद्ध करें या अपने आप को बताएं, प्रूफ करें कि उनके पास कितने लोग हैं।
हम्म।
लेकिन मेरा इससे ऊपर एक कहना एक ये है कि दिल्ली को कब लगभग दस महीने गुजर गए, दिल्ली को किसी भी हाल में चुनी हुई सरकार बहुत जल्दी मिलनी चाहिए, क्योंकि दिल्ली की स्थिति इतनी ख़राब है पिछले दिनों में कि दिल्ली के सारे सीवरों की स्थिति, पानी की स्थिति, जितने भी लोग हैं और डेवलपमेंट का जितना काम है सब बुरी तरह प्रभावित हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
दिल्ली की जनता इस समय त्राही त्राही कर रही है, अपने आप को कहीं ठगा हुआ महसूस कर रही है उन्होंने वोट डालने के बाद भी। आम आदमी पार्टी ने जो उनको उनचास दिन में छोड़ के जो भागी, उसकी वजह से वो लोग बहुत लोग परेशान हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी ने पहले दिन भी, मैं कहूँगा ऐसा नहीं मैं भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता हूँ इसलिए बात दे सकते, उन्होंने पहले दिन भी कहा हमारे पास आज गणित नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज भी उस बात को कहते हैं कि हमारे पास गणित होता तो हम खुद चले जाते हैं उनके पास।
नहीं, ये सवाल हर कोई पूछ रहा है, लगातार ये सवाल सबके जहन में आ रहा है कि आखिर BJP की तरफ से वो कौन सा सियासी समीकरण है जो बनाया जाएगा, आखिर पेच कहां फंस रहा है।
हाँ जी।
दिनेश जी, सवाल यही है कि आखिर हम कौन सी चीज लेकर सामने आने वाले हैं और जनता को वो क्यों नहीं बताया जा रहा है। सिर्फ तीनों ही बड़ी पार्टियां जो इस वक्त दिल्ली में है, Congress, आम आदमी पार्टी और BJP, इनमें शायद BJP की तरफ से पेच फंसा हुआ है।
देखिए, एक्चुअली अभी जिस तरीके से उमेश जी ने, बिन्नी जी ने भी बताया, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जब भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़े दल के रूप में बुलाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे नेता हैं वो वही स्पष्ट करेंगे कि हम सरकार कैसे बनाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक चुनी हुई सरकार दिल्ली को चाहिए, जैसे अभी बिन्नी जी ने बताया, इसके पहले उमेश जी ने बताया, तो पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब भारतीय जनता पार्टी को बड़े दल के रूप में बुलाएं, उसके बाद पार्टी अपनी स्थिति स्पष्ट करेगी कि कैसे हम सरकार बनाएंगे, नहीं बनाएंगे, वो पब्लिक में स्पष्ट करने का विषय नहीं।
हम्म। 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 नहीं, आम, आम आदमी पार्टी की तरफ से हमारे पास जो प्रतिनिधि को हमने बुलाया था वो हमारे पास आए नहीं। आज हमने उनको इस चर्चा में हिस्सा लेने के लिए बुलाया जरूर था, उन्होंने वक्त नहीं दिया। लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से आरोप यह लगाया जा रहा है, अगर 9 दिसंबर की बात की जाए, खुद हर्षवर्धन साहब जो उस वक्त BJP के दिल्ली में प्रदेश अध्यक्ष थे, उनका यह कहना था कि हमारे पास नंबर नहीं है, जब आपके पास बत्तीस का आंकड़ा था। लेकिन अब यह सवाल उठ रहा है कि अगर यहां पर जो बार बार BJP की तरफ से स्पष्ट नहीं किया जा रहा है, अगर यहां पर इन्विटेशन मिलता है राज्यपाल साहब की साहब उपराज्य नजीब जंग की तरफ से, तो सवाल यह है कि आखिर आप विचार करने की जो बात कर रहे हैं, क्या जब बत्तीस विधायक थे उस वक्त विचार नहीं हुआ था?
ना ना, उस समय भी भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाने के लिए न कल बहुत व्यग्र थी, न भारतीय जनता पार्टी आज बहुत व्यग्रता दिखा रही है कि मुझे हर हालत में सरकार बनाना है।
हम्म
और जहां तक आपने अरविंद केजरीवाल साहब की बात की, तो केजरीवाल साहब अपने बात पर कभी स्टैंड नहीं करते।
हम्म
वो एलजी को जाकर के कुछ बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट में कुछ याचिका दायर करते हैं, सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं कि दिल्ली में चुनाव होना चाहिए, एलजी को पत्र देते हैं कि नहीं भाई अभी हम परिस्थितियों को देख रहे हैं, विकल्प तलाश रहे हैं, तो वो तो क्रॉस टॉकिंग करते हैं इधर का उधर, उधर का उधर।
हम्म नहीं, वो आप लोग सबूत मांग रहे थे, बार बार वो आरोप लगा रहे थे BJP के ऊपर कि बार बार खरीद फरोख्त की कोशिश की जा रही है, उन्होंने सबूत भी दे दिया।
ना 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 ना, उन्होंने जो सबूत दिया है, आप जो जिस स्टिंग की बात करते हैं तो स्टिंग करने के तो मास्टर हैं, उनके पार्टी में बहुत पहले बिन्नी साहब रहे हैं, अभी उमेश जी रहे हैं।
नहीं, मौका किसने दिया?
लेकिन अब मैं बताता हूं कि जिस व्यक्ति का वो नाम ले रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी में आपको लगता है कि क्या कि कोई उपाध्यक्ष रंग का व्यक्ति सरकार को बनाता है और सरकार को गिराता है?
हाँ हम्म नहीं, उपाध्यक्ष कोई व्यक्ति क्या पार्टी के अंदर अहमियत नहीं रखता है?
नहीं, पार्टी में ना ना, संगठन में ना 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 ना, संगठन में उस व्यक्ति की अहमियत है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अधिकृत करती है कि इस व्यक्ति के नेतृत्व में चुनाव होगा, इस व्यक्ति को ये करना है, उस व्यक्ति को ये करना है।
BJP के अंदर क्या BJP के अंदर उपाध्यक्ष की कोई अहमियत नहीं है? हाँ
तो मेरे जानकारी में भारतीय जनता पार्टी ने जिस व्यक्ति का आप ना, नाम ले रहे हैं उनका उनको कहीं से भी अधिकृत नहीं किया था।
हम्म नहीं, ठीक है, ठीक है, मैं ये बात मैं BJP की मान सकता हूं या आप जिस तरीके से उनका पक्ष रख रहे हैं, लेकिन सवाल यह है, नहीं
नहीं, अगर किया भी हो गया तो भाई जी बताने वाले थोड़ी हैं कि किया था कि नहीं किया था।
नहीं वो नहीं वो ठीक है, मैं मैं उस सवाल पर भी आना चाहता हूं। ये ठीक है कि चलिए आप जो अपना पक्ष रख रहे हैं BJP की तरफ से कि अधिकृत नहीं थे, वो चलिए ठीक है, लेकिन सवाल यह है कि आम आदमी पार्टी क्या झूठ बोल रही थी बार बार जिस बात को कहा जा रहा था उन्होंने सच साबित कर दिया।
लेकिन
ना, आम आदमी पार्टी ना,
नहीं, स्टिंग के बारे में आपको मैं जरूर वास्तविकता बताऊंगा। स्टिंग की वास्तविकता
हाँ जी बिन्नी
स्टिंग के
क्या है।
साहब।
स्टिंग की वास्तविकता ये है कि मैं आपको बता दूं कि परसों जो कस्तूरबा नगर गांधी, कस्तूरबा नगर से जो एमएलए हैं हमारे मदन लाल जी, उनके भाई ने मुझे फ़ोन किया परसों दोपहर को, और भाई आप कहाँ पे?
हम्म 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 हम्म
मैंने कहा मैं दिल्ली से बाहर हूँ। मैंने कहा भाई क्या बात करनी है?
हम्म
उनको मिल के बात करनी है। तो भाई विधायक जी और हम आपसे मिलना चाह रहे हैं। मैंने कहा भाई ठीक है, तो मैं कल दिल्ली पहुंचूंगा रात को लेट नाइट, आप कल सुबह मिल लीजिएगा। उन्होंने रात को किसी टाइम मिल लेते हैं। मैंने कहा रात को मैं लेट पहुंचूंगा, मैं नहीं मिलूंगा। सुबह उनका मिस कॉल आया, मैंने नहीं उठाया। एक बजे उनका फ़ोन आया मुझे दोबारा, मेरे पास वो नंबर भी हैं, कॉल डिटेल्स भी हैं, सारी चीज़ें। उन्होंने कहा भारतीय जनता पार्टी से हमारी आप सेटिंग करा दीजिए। मैंने कहा भाई मैं मैं कौन होता हूँ भारत पार्टी से आपकी सेटिंग कराने वाला? मैं भारतीय जनता आम आदमी पार्टी के विधायक मदन लाल ने इस बात को मुझे कहा, मेरे पास उसके मदन लाल के छोटे भाई ने प्रकाश जो है उन्होंने मुझे इस बात को कहा कि भाई आप हमारी उनसे सेटिंग करा दीजिए भारतीय जनता पार्टी के लोगों से।
आम आदमी पार्टी के विधायक ने कहा आपको। जी। हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा मैं उनका दलाल थोड़ी हूँ, मैं आपसे सेटिंग कराऊंगा, मैं कोई उनका एजेंट लगाऊं क्या?
हम्म
आप जाइए सीधा मिल लीजिए जो आपको बात करनी है।
हम्म
फिर मैंने उनको कहा तो उसके बाद दो मिनट बाद दोबारा फ़ोन आया, उसके बाद कह रहा हम आपसे मिल तो लेते हैं एक बार।
हम्म
मिलके बात तो कर लीजिए। तो इसके पीछे का आप रणनीति समझिए क्या है। वो ये चाहते थे कि मुझसे मिलें, मुझसे मिलने के बाद जो स्टिंग आज डागर जी के साथ हुआ वो स्टिंग मेरा भी करने का उनका प्रोग्राम था, भाई हम जब बैठेंगे तो कुछ बात होगी, कुछ निकल जाएगी, अगर वो निकल जाएगी तो हम कहेंगे भाई देखो ये विनोद कुमार बिन्नी भी उनके एजेंट हैं और उनको छोड़ रखा है उन्होंने लोगों को तोड़ने के लिए, उसके लिए हमारे विधायक को इतने ऑफर देने का प्रयास किया। ये वास्तविकता मेरे पास पूरे प्रमाण है, मैंने कई चैनल्स पर भी दिखाया भी और आपको बता देता हूँ, आप चाहेंगे तो नंबर भी बता दूंगा, कॉल डिटेल्स किस किस समय, सुबह किस समय उन्होंने की,
बिल्कुल रखें आप जनता के सामने, कम से कम जो पक्ष है दोनों ही पार्टियों को सामने आए और वास्तविकता में पता चले कि स्टिंग किसका हो रहा है।
हाँ हाँ, तो ये ये अरविंद केजरीवाल दोबारा एक जो, जो व्यू रचना रची गई कि भाई इन लोगों को फंसाना है। स्टिंग का मतलब ये इस तरह नहीं होता, स्टिंग का मतलब होता है मैं किसी के घर जाऊं, जाके उसे प्रलोभन दूं, उससे बात करूं, लालच दूं, आपको मंत्री पद मिलेगा, आपको ये मिलेगा, आपको ये मिलेगा, ये मिलेगा, और आप उसको स्टिंग कर लें, आप उसको रिकॉर्ड कर लें, उसे कहते हैं स्टिंग। ये तो फंसाने वाली साजिश है, आप किसी के घर जाएं, जाके उसको जबरदस्ती उस पर थोपने की कोशिश करें, उसके मुंह में सब डालने का प्रयास करें, वो एक प्रयास हुआ है। मैं इसमें मैं उनके मदन लाल जी के छोटे भाई हैं जिन्होंने मुझे फ़ोन किया, और मैं आपको बता दूं कि ये सात तारीख को मुझे ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट पर पहले उन्होंने एक मिस कॉल मारी, जब मैंने वापस फ़ोन नहीं किया उनको तो ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट पर दोबारा उनका कॉल आया।
जी। हम्म।
अगले दिन आठ बज के सत्ताईस मिनट पर उन्होंने मुझे मुझे कॉल किया, मैंने उसको नहीं उठाया, और दोपहर को एक बज के नौ मिनट पे उन्होंने मुझे फ़ोन किया। जो मेरी बात सारी हुई है, अगर मैंने कहा मैं भारतीय जनता पार्टी का मैं दलाल नहीं हूँ, मैं आपकी सेटिंग कराऊंगा, आप खुद जाके मिल लीजिए। उसके बाद एक बज के ग्यारह मिनट पर दोबारा उन्होंने फ़ोन किया, भाई हम मिल तो लेते हैं, मिलने में क्या एतराज़ है। तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि वो लोगों को फंसाने का एक काम कर रहे थे। सबको एक टास्क दिया गया था कि भाई आपको किसी ना किसी रूप में सबको फंसाना है। मदन लाल जी को मेरे साथ भेजा गया, रामवीर शौकीन ने खुद कहा है कि मनीष सिसोदिया ने उससे मिलने का टाइम मांगा और बात की। तो इनकी एक साजिश थी कि हम लोगों को किस तरह फंसाएं, क्योंकि उन्होंने कोर्ट में आज इस बात को देना था कि भाई ये देखो ये खरीद फरोख्त चल रही है, इस तरह के मामले चल रहे हैं। मैं एक वास्तविकता बता दूं, मैं भारतीय जनता पार्टी के कोई मुझे कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है, मैं उसकी सब मोदी जी का प्रशंसक रहा हूँ, बहुत अच्छी कार्यशैली उनकी रही है, इसलिए मैं बात कर रहा हूँ। मैं आज तक भारतीय जनता पार्टी के किसी आदमी ने मुझसे भी, रामवीर शौकीन से भी ये बात नहीं की है कि भाई हम आप, आप हमारा सहयोग कीजिएगा, आप हमें वोट कीजिएगा। जब हम जैसे इंडिपेंडेंट लोगों से वो बात नहीं कर रहे हैं तो आम आदमी पार्टी के लोगों से कैसे बात करेंगे?
हम्म।
आप ये मोटी मोटी समझने की बात है। आप मुझे बता दीजिए किसी आदमी ने बात की हो
चलिए
अब सुमित जी, आपको सारी बातें स्पष्ट हो गई ना?
तो ये सिर्फ ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को गुमराह करने की, दिल्ली की जनता को, देश की जनता को गुमराह करने की बात है।
नहीं, आम नहीं, ठीक है, ये जो बिन्नी जी ने अपना नहीं, ठीक है, ये बिन्नी जी ने जो अपना एक्सपीरियंस बताया है कि उनके साथ किस तरीके से आम आदमी पार्टी ने किया है, चलिए ठीक है, हम उस पर नहीं, हाँ
सुमित भाई, अब मैं भी स्टिंग का शिकार होता, आज उनकी जगह मेरा स्टिंग चल रहा होता अगर मैं उनसे मिल लिया होता, या रामवीर सिंह शौकीन मिले होते तो उनका स्टिंग चल रहा होता। ये स्टिंग चलाने की साजिश थी।
चलिए ठीक, ठीक है, लेकिन दिनेश जी एक सवाल जो सबसे बड़ा इस वक्त है वो है दिल्ली में चुनाव को लेकर जो सबसे बड़ा मुद्दा हमारी चर्चा का है। ये ठीक है आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या कुछ किया जा रहा है, बिन्नी जी उनका पर्दाफाश यहां पर कर रहे हैं। अब तक भले ही आम आदमी पार्टी पर्दाफाश करती आई हो या तमाम चीजें उनकी तरफ से की जाते रहे हों, लेकिन
मैं प्रमाण के साथ कर रहा हूं, वो हमेशा बिना तथ्य की बात करती है। मैं सारे प्रूफ लेके आपको बात कर रहा हूँ, कॉल डिटेल बता रहा हूँ कब कब किसने कॉल किया है। वो हमेशा बिना निराधार बात करते हैं, उनके पास कोई प्रूफ नहीं होता है, कोई प्रमाण नहीं होता है।
हम्म।
इतने आरोप उन पर लगे, भाई आप दिखाइए दिखाइए दे, उसी को दिखाने के लिए उन्होंने स्टिंग हाँ मेरे पास है, मेरे पे मेरे पे
बिन्नी साहब, जो कॉल डिटेल्स हैं वो हैं आपके पास? बिल्कुल, सुदर्शन न्यूज के उन्होंने मुहैया करवाए जाएं और मैं अपने प्रोड्यूसर से जरूर कहूंगा कि उनके थ्रू हम जो हैं उन तमाम चीजों को जनता के सामने रखें कि आखिर में वास्तविकता क्या है, चाहे BJP का स्टिंग किया गया हो या तमाम वो स्टिंग जो अब तक आम आदमी पार्टी की तरफ से किए गए हों। उमेश जी, आखिर ये कारण क्या है? अगर जिस तरीके से बिन्नी जी यहां पर जो तमाम चीजें सामने रख रहे हैं, तो इस स्थिति के लिए जिम्मेदार कौन है? आम आदमी पार्टी आखिर अब चाह क्या रही है?
देखिए, ये बात बिन्नी भैया आज बता रहे हैं, ये बात बहुत पहले से बिन्नी भैया जानते हैं, हम भी जानते हैं, हम शिकार हुए हैं सब चीज़ों के।
हम्म
देखिए, Aam Aadmi party telephone recording hike करना, लोगों का ट्रेसिंग करना, लोगों की बात सुनना, बहुत पहले से करती हुई आ रही है।
हम्म
उसे अपने अपने लोगों पर भी शक नहीं है, अपने कार्यकर्ताओं पर भी शक नहीं है। ये बात ये बहुत दिन से चला रहा था। इनके एक एक एमएलए नहीं टूटने के लिए बैठा, सोलह एमएलए टूटने के लिए बैठे हैं।
हम्म
सोलह सोलह चाहते हैं कि हम जो है BJP में जाएं, वहाँ पर सरकार बने। कोई भी नहीं चाहता इनमें कि इनका यहाँ दिल्ली में दोबारा इलेक्शन हो।
ठीक है दिनेश जी, जो उमेश जी यहां पर कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं एमएलए उनके टूट सकते हैं आम आदमी पार्टी के अंदर, वो एक डर है, तो क्या BJP उनके उनके टच में,
जी। देखिए, BJP
इसलिए वो पत्ते नहीं खोले जा रहे?
ना, BJP उनके टच में है या BJP के टच में वो हैं। अभी जो भी हमारे कार्यकर्ता थे, जो उपाध्यक्ष थे, जिनकी आप चर्चा कर रहे थे, बिन्नी जी ने भी बताया कि उन्होंने किसी से संपर्क नहीं किया, उनके घर में जाकर के लोगों ने संपर्क किया।
हम्म नहीं, वो बात ठीक है, बिल्कुल।
तो भारतीय जनता पार्टी इन सारी चीज़ों में भरोसा नहीं रखती है।
हाँ।
अगर समय आता है, मैंने पहले भी आपको बताया कि यदि एलजी बड़े दल के रूप में भारतीय जनता पार्टी को इनवाइट करते हैं तो जो हमारे शीर्ष नेतृत्व के लोग हैं, जो लोग डिसीजन लेने वाले हैं, वो एलजी से मिलकर के डिसीजन लेंगे, बताएंगे कि हमारी सरकार किस रूपरेखा में बनेगी।
हम्म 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 नहीं बिन्नी साहब, यहां बार बार दावा आम आदमी पार्टी की तरफ से किया जा रहा है कि उपराज्यपाल के पाले में इस वक्त गेंद है। क्या वास्तव में उपराज्यपाल के पाले में गेंद है? क्या उपराज्यपाल सिर्फ अपनी सम्मति से फैसला लेने वाले हैं? क्या गृह मंत्री मंत्रालय का इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं रहने वाला?
अब देखिए,
मैं आप
वास्तविकता में क्या गृह मंत्रालय के या केंद्र सरकार के पाले में गेंद नजर नहीं आ रही है?
अभी अभी मैं, मैं, मैं आपको मैं अभी स्पष्ट कर देना चाहता
मैं आपको बता दूं कि
हाँ हाँ
हूं कि देखिए, ये अरविंद केजरीवाल साहब कभी एक बात पर स्टैंड नहीं करते हैं।
हम्म
उन्हीं के विधायक थे बिन्नी जी, जो आपके सामने में भी बैठे हैं, और हमने भारतीय जनता पार्टी का पक्ष कम रखा और मुझे लगता है कि इन्होंने बहुत विस्तार से उस विषय को रखा।
हम्म वो ठीक है, नहीं उन्होंने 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 वो क्लियर कर दिया कि किस तरीके से अपना पक्ष रख रहे हैं।
लेकिन अब मैं लेकिन मैं अब आपको बताना चाहूँगा कि केजरीवाल साहब जो कह रहे हैं कि नहीं, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में ज़्यादा दिख रहे हैं, तो वही लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है उनको यहाँ शपथ दिलवाए थे।
हाँ हाँ हम्म
भारतीय जनता पार्टी का कोई व्यक्ति तो उनको शपथ दिलवाया नहीं था, और ना न भारतीय जनता पार्टी का कोई ना ना और न भारतीय जनता पार्टी का कोई व्यक्ति ये कहने के लिए गया था हमारा नेता कि उनचास दिन में आप दिल्ली के जनता को धोखा दीजिए और सरकार से वापस चले जाइए, ये कोई भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता करने के लिए नहीं गया था।
नहीं, उस वक्त केंद्र में, उस वक्त केंद्र में Congress की सरकार थी ना, यूपीए की सरकार थी। हाँ। नहीं, ठीक है दिनेश जी, दिनेश जी, जिस, जिस शपथ ग्रहण समारोह की आप बात कर रहे हैं, नहीं दिनेश जी, सवाल वही है कि आखिर आप जिस शपथ ग्रहण समारोह की बात कर रहे हैं उससे और अब तक ऐसा कौन से समीकरण बदल गए हैं जिसके बाद BJP अब उस पर चर्चा करने की या मंथन करने की बात कर रही है?
ना ना उनका समीकरण जो गड़बड़ हो गया है तो Congress के लोग और आपके लोग ना बताएंगे कि उनका समीकरण क्यों गड़बड़ हो गया, वो भारतीय जनता पार्टी के लोग क्यों बताएंगे?
नहीं, वही उनकी तरफ से सरकार बनाने की बात नहीं की जा रही है, उनकी तरफ से साफ है कि Congress और आम आदमी पार्टी चुनाव चाह रही है, लेकिन BJP अपने पत्ते नहीं खोल रही है।
उन ना ना आज
सवाल यही है कि वो कौन सा सियासी समीकरण है जो BJP ने बना लिया है।
ना ना आज
बिन्नी साहब कुछ कहना चाहते हैं दिनेश जी?
मैं आपको बता दूं कि आम आदमी पार्टी आज भी प्रयास कर रही है कि वो किसी तरह सरकार बना ले।
हम्म हम्म
आज कल आसिफ भाई ने भी कल इस बात को चैनल के माध्यम से बैठ के कहा है कि वो लगातार Congress के लोगों से मिलने का प्रयास कर रहे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं भैया।
कल संदीप दीक्षित जी ने एक बात, बहुत बड़ी बात कही थी कि वो हमारे शीर्ष नेतृत्व के लोगों से लगातार अरविंद केजरीवाल प्रयास कर रहे हैं कि हमसे बात हो जाए।
हम्म
इन सब लोगों का जो अगर मतलब हम निकालें तो सीधा मतलब है कि वो सरकार बनाना चाहते हैं।
हम्म
आज तो मुझे किसी के माध्यम से जानकारी तक मिली कि वो Congress को उप मुख्यमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं, दो मंत्री पद देने की बात कर रहे हैं और, और बाकी मंत्री मुख्यमंत्री को उसका रहेगा, आम आदमी पार्टी का रहेगा। ये सब बातें आज निकल के आई हैं, वो बातें हैं जो आज मंथन चल रहा है।
हम्म
मुझे पता चला शाम को किसी सीनियर जर्नलिस्ट के घर पे शायद आज Congress और आम आदमी पार्टी के लोगों की मीटिंग भी हुई है।
हम्म
मुझे Congress के किसी एमएलए के माध्यम से जानकारी मिली। तो ये सब अपने लेवल पे सब प्रयास कर रहे हैं। ये कहने की बात अलग है कि भाई वो सरकार नहीं चाहते, वो भी चाहते हैं।
नहीं, यहां नहीं, ठीक, बिल्कुल आम आदमी, बिल्कुल बिल्कुल, दोनों दोनों ही पार्टियों का यहां पर बात की जा सकती है कि दोनों ही पार्टियां कहीं ना कहीं सत्ता में आना चाहती हैं।
इसी इसी बात को लेकर छटपटाहट है उनके अंदर, इसी बात को लेकर छटपटाहट है आम आदमी पार्टी के लोगों में कि वो सरकार बनाना चाहते हैं हर हाल में।
हाँ। हम्म
उनको चाह उनको लग रहा है कि हम किस तरह सरकार सत्ता में लौटें, क्योंकि उन्होंने उन्होंने 49 डेज सरकार का स्वाद चखा है, पावर का नशा देखा है और, और उसमें दिल्ली की जनता को मतलब कहीं ना कहीं अधर में छोड़ के भागे हैं, तो जनता क्या फैसला करेगी।
हम्म हम्म
तो लेकिन अरविंद केजरीवाल तो बार बार चाहते हैं कि हमें सरकार हर हाल में।
नहीं बिन्नी साहब, ठीक, ये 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 ठीक है, जो, जो तमाम बातें आपने यहाँ पर कही आम आदमी पार्टी के बारे में, मैं उन पर कहीं ना कहीं जो जनता है वो फैसला लेगी और जाहिर है अगर चुनाव होते हैं तो भी उनका फैसला होगा। लेकिन सवाल यह है कि यहाँ पर जो BJP की तरफ से बात की जा रही है, यहाँ पर BJP साफ कह रही है कि अगर उपराज्यपाल की तरफ से उन्हें यहाँ पर निमंत्रण दिया जाता है तो उस पर सोचेंगे। लेकिन सवाल यह है कि इतने दिनों के बाद कौन से सियासी समीकरण है जिस पर यहां पर सोचा जा रहा है? पाले की बात की जा रही है कि गेंद उपराज्यपाल के पाले में है, क्या वास्तव में उपराज्यपाल के पाले में गेंद है इस वक्त?
मैं आपको बता दूं कि अभी हमें थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए।
हम्म हम्म
एक संवैधानिक पद पे लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उनको उनकी उनके क्या जजमेंट आता है, वो क्या फार्मूला लाते हैं, कौन सी तरकीब उनके पास है, क्या उसका वेट तो करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
आम आदमी पार्टी ने उसको सुना नहीं है, लेफ्टिनेंट गवर्नर को बुलाया किसी ने नहीं है, निमंत्रण किसी को नहीं मिला है, एक प्रक्रिया चल रही है।
हम्म
आप आने दो, आपको अगर अपना विधायकों पर विश्वास है, अपने ऊपर विश्वास है, तो आप विपक्ष में वोट करना।
हम्म हम्म नहीं, उपराज नहीं दिनेश साहब, यहां पर उपराज्यपाल जो हैं वो सिर्फ BJP को आमंत्रित कर सकते हैं एक बड़ी पार्टी के तौर पर।
भाई उनका
समीकरण तो नहीं, समीकरण तो आपको ही सुझाना है।
जी, तो समीकरण जो जब निमंत्रण मिलेगा भारतीय जनता पार्टी को तो भारतीय जनता पार्टी का जो हमारा नेतृत्व है वो एलजी साहब के साथ बैठ करके वो अपना तय करेगा कि हम सरकार कैसे बनाएंगे।
हम्म
लेकिन इसमें इतनी अफरा तफरी जो आपके लोग मचाए हुए हैं कि भाई सरकार नहीं बनने देंगे, ये नहीं होने देंगे।
हम्म
अरे अभी अभी भारतीय जनता पार्टी ने स्पष्ट कहाँ किया है कि मैं सरकार बनाने के लिए जा रहा हूँ, न उनको कहीं से कोई इन्विटेशन मिला हुआ है, तो इतनी बेचैनी क्यों है? जैसे अभी बिन्नी साहब बता रहे थे।
नहीं, इतना वक्त दिल्ली की सरकार को शायद बीत गया, शायद इसलिए आम आदमी पार्टी को जल्दबाजी होगी।
नहीं, आम आदमी पार्टी को जल्दीबाजी इसलिए है कि उन्होंने बताया ना कि 49 डेज उनको अवसर मिला था, 49 डेज सरकार चलाया उन्होंने।
हम्म हम्म
49 डेज सरकार चलाने के बाद केजरीवाल साहब को लगा कि मैं देश का पीएम बन सकता हूं, क्योंकि उन्होंने शीला दीक्षित को परास्त कर दिया था यहाँ विधानसभा में, तो उनको लगा कि मैं बहुत बड़े बड़ा नेता हो गया हूँ और देश के जनता की भावनाओं को उन्होंने समझा नहीं।
हम्म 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 हम्म
और पुनः जो है जो हमारे भावी प्रधानमंत्री बनने वाले थे माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी, तो जा करके उनके सामने चुनाव लड़ गए।
हम्म
उस चुनाव में उनका जब हस्त्र क्या हुआ, उसके बाद उनका टेम्परामेंट नीचे आया और नीचे आने के बाद पुनः वो अनाउंस भी किए।
हम्म हम्म चलिए हम्म ठीक, वो गलती उन्होंने स्वीकार करी है, वो हाँ हाँ
नहीं, उन्होंने अनाउंस जो किया उसको सुनिए आप। उन्होंने कहा कि अब मैं देश में कहीं चुनाव नहीं लड़ करके मैं अपने आप को दिल्ली पर केंद्रित करता हूं। और दिल्ली पर केंद्रित करने की बात कह करके और बार बार भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाना, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में जा करके वो कहते हैं कि नहीं भाई हर हालत में दिल्ली में चुनाव होना चाहिए, फिर एलजी से मिल करके वो पत्र देते हैं कि नहीं मैं संभावना तलाश रहा हूं, इसलिए ऐसा कोई डिसीजन नहीं लिया जाए।
हम्म हम्म हाँ ठीक है हाँ
आज मान लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी का स्टिंग करा रहे हैं, मैं किसी तरीके से रोक दूंगा, जैसे बिन्नी जी ने भी बताया, उधर उमेश भाई ने भी बताया।
हाँ।
तो ये क्या है आखिर ओवरऑल केजरीवाल जी आखिर चाहते क्या है कि दिल्ली के जनता को गुमराह कर रहे हैं और इसी तरीके से गुमराह कर करके ही दिल्ली में उन्होंने राजनीति किया है।
ठीक, हाँ ठीक है, उम, ये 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 जल्दबाजी है जी। उमेश जी कुछ कहना है आपको?
उनको इंतजार करना चाहिए कि क्या
ये जल्दबाजी है वास्तव में
सुमित,
निर्णय आ रहा है
आम आदमी पार्टी की?
सुमित भाई, मैं ये बताना चाहता हूं कि केजरीवाल जी,
और कुछ देर तक उनको इंतजार करना चाहिए कि निर्णय क्या हो रहा है।
हाँ
भाई मैं ये बताना चाहता हूं, केजरीवाल जी इस दिल्ली के अंदर कोई विकास नहीं चाहते, लोगों की कोई सहायता नहीं करना चाहते, सिर्फ ढोंग करना चाहते हैं, दिल्ली में अराजकता फैलाना चाहते हैं कि यहाँ पर रोज कोई ना कोई कलेश हो, अपनी राजनीति चमकाएं, ये मीडिया में रहें, कोई विकास का कोई काम ही नहीं है, कुछ भी नहीं है।
हम्म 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 चलिए, बार बार मीडिया स्टंट यहां पर बिल्कुल केजरीवाल की तरफ से यहां पर किए जा रहे हैं।
आप कहते हैं सब्सिडी देंगे, सब सब्सिडी में क्या किया बिजली में?
ठीक है बिन्नी साहब, इसे जल्दबाजी कहा जाएगा क्या? अगर दिल्ली की जो जनता है वो 10 महीने, जिस तरीके से आपने बताया, 10 महीने से बिना सरकार के है, आम आदमी पार्टी ने अपने तमाम विकल्प तलाश लिए, उसके बाद कहा कि मैं हम जनता के सामने चुनाव में जाना चाहते हैं। सवाल यह है कि आखिर जब Congress भी क्लीन चिट दे चुकी है आम आदमी पार्टी, तो BJP की तरफ से तमाम चीजें सामने क्यों नहीं आ रही हैं? BJP कौन सी चीज तलाश रही है?
नहीं, ये बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी को स्पष्ट करना चाहिए। अगर उनके पास कोई गणित है, लोग आ रहे हैं तो वो कहना चाहिए स्पष्ट भाई हम बाहें फैलाएं, स्वागत करते हैं जो दिल्ली की जनता, जो विधायक दिल्ली के विधायक हैं, जो डेवलपमेंट में हमारा सहयोग करना चाहते हैं, उनका स्वागत है।
हम्म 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 हम्म
और उनके स्वागत करने के लिए आह्वान करें लोगों को, अगर भाई जो लोग विधायक चुनाव चाहते हैं वो हमारे खिलाफ वोट करें, जो चुनाव नहीं चाहते हैं वो हमारे साथ आएँ, मुद्दों के आधार पर आएँ। उस पर भारतीय जनता पार्टी को खुले बिल्कुल दिल से स्वागत करना चाहिए लोगों का और आह्वान करना चाहिए। अगर जो भी लोग चाहते हो दिल्ली के डेवलपमेंट में हिस्सा बनना और चाहते हो दिल्ली की जनता को चुनाव से बचाया जाए तो उनको स्वागत करना चाहिए खुले मन से। इसमें संकोच क्यों है भाई? हम कोई चोरी थोड़ी कर रहे हैं, कोई हेरा फेरी कर रहे हैं क्या? एक सरकार बनाना हर आदमी का अधिकार है और उस अधिकार भारतीय जनता पार्टी का भी है।
बिल्कुल ठीक, हाँ
वो अपना पूरा प्रयास करे। सबसे बड़े दल होने के नाते वो जो, जो भी Congress के लोग आना चाहें, BJP के लोग आना चाहें या इंडिपेंडेंट लोग जाना चाहें, उनका स्वागत करना चाहिए खुले मन से।
हाँ हाँ
संकोच क्यों है किसी बात के लिए?
बिल्कुल। दिनेश जी, एक सीधा सवाल आपसे, वास्तव में BJP क्या चाहती है? आप लोग चुनाव चाहते हैं या फिर दिल्ली में सरकार बनाना?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता चुनाव लड़ते हैं।
हम्म हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी कभी चुनाव के मैदान से अपने आप को पीछे नहीं हटाती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता क्षेत्र में चुनाव लड़ने की क्षमता रखता है और पार्टी को जिताने की हैसियत रखता है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी आप जैसी कोई पार्टी नहीं है, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय लेवल की पार्टी है।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी 24 आवर चुनाव में जाने के लिए तैयार रहती है।
हम्म
लेकिन अभी जैसे बिन्नी जी ने बताया कि एक अतिरिक्त बोझ जो दिल्ली की जनता पर पड़ेगी जो चुनाव की, तो उस पर विचार कर, करके ही कोई भारतीय जनता पार्टी निर्णय लेगी।
हम्म हम्म हम्म
अगर स्थिति आती है कि चुनाव कराने की स्थिति है तो भारतीय जनता पार्टी चुनाव में जाने के लिए अभी से तैयार है और निमंत्रण मिलता है तो भारतीय जनता पार्टी उस पर विचार करेगी कि हम, हम सरकार बना सकते हैं कि नहीं।
और अगर निमंत्रण मिलता है राज्यपाल की तरफ से विचार करेगी, बिल्कुल।
यदि हमारा गणित नहीं बनता है तो फिर हम चुनाव में जाने के लिए तैयार हैं।
लेकिन ठीक है दिनेश जी, आप पर बिल्कुल आप आम आदमी पार्टी और Congress का, दिनेश जी अवसर मिलेगा तो आप उस पर सोचेंगे।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी को अवसर मिलेगा तब तो भारतीय जनता पार्टी कोई निर्णय करेगी।
मैं भी मैं भी उसी बात पर आ रहा हूं। आम आदमी पार्टी और Congress का साफ कहना है कि उपराज्यपाल अपनी कुर्सी बचाने के लिए तमाम चीजें कर रहे हैं और इसलिए इतना वक्त लिया जा रहा है।
देखिए, केजरीवाल साहब किसी के बारे में कुछ भी कह सकते हैं, आम आदमी के लोग किसी के बारे में कुछ भी कह सकते हैं, इसलिए उनके कथनी और करनी में अंतर है, तो इसलिए मैं उन पर कोई व्यक्तिगत टिप्पणी करना नहीं चाहूंगा।
हम्म, चलिए, सवाल यही है कि आखिर आम आदमी पार्टी यहां पर क्या चाह रही है और साथ ही साथ सवाल यह भी है कि BJP की तरफ से वो कौन से सियासी समीकरण है जो सामने रखे जाएंगे। एक ब्रेक ले रहे हैं, तुरंत लौटते हैं। लेकिन दिल्ली की जनता को कहीं ना कहीं अभी भी उम्मीद है। तो आइए आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं और बताते हैं आखिर दिल्ली का सियासी सफर कैसा रहा है।
तो ये वो तमाम बातें हैं जो दिल्ली के अंदर और उसकी राजनीति की खासियत रही है। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ा सवाल दिल्ली की जनता के सामने या दिल्ली की सियासत के सामने खड़ा है वो ये है कि आखिर दिल्ली को सरकार मिलेगी तो कैसे मिलेगी? क्या चुनाव होंगे या फिर BJP अपनी सरकार बनाने में कामयाब होगी? BJP की तरफ से अब तक ये तमाम चीजें साफ नहीं की गई हैं जो इस वक्त BJP सबसे बड़ा दल दिल्ली की सियासत में नजर आ रहा है। मेरे साथ तमाम मेहमान लगातार बने हुए हैं। दिनेश जी, वापस आप ही के पास आना चाहता हूं मैं।
जी जी जी।
आपकी तरफ से भले ही ये तमाम चीजें साफ ना की गई हों, आप बार-बार कह रहे हैं कि अगर उपराज्यपाल नजीब जंग की तरफ से कोई प्रस्ताव यहां पर दिया जाता है तो आपके जो तमाम अधिकारी हैं, जो नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं, वो इस पर मंथन करेंगे और उसके बाद जो है तमाम चीजें सामने रखी जाएंगी। क्या एक नए दल का इंतजार किया जा रहा है कि बड़ी टूट होगी, उसके बाद एक नया दल बनेगा और उसके बाद हमारे जो तमाम चीजें हैं वो कंप्लीट हो जाएंगी, हम बहुमत में आ जाएंगे?
देखिए,
हम्म
हमारे इंतजार करने से और हमारे चाहने से कोई दल टूटता और बनता बिगड़ता है क्या?
हम्म हम्म वो तो दावा यही कर रहे हैं।
हुँ?
नहीं,
हमारे चाहने से कोई दल टूटता बनता बिगड़ता है क्या? हम भारतीय जनता पार्टी के लोग भारतीय जनता पार्टी की काम करते हैं।
आम आम आदमी पार्टी के अंदर तो यही खौफ पैदा कर रखा है आप लोगों ने।
भारतीय जनता पार्टी के लोग दूसरे दल को तोड़ने और जोड़ने का काम नहीं करते हैं। जो उनके कर्म होते हैं दूसरे दल के लोगों के, तो उसके कर्म के आधार पर टूटते और जुड़ते हैं। मैं भारतीय जनता पार्टी का हूँ, बिन्नी जी हमारे साथ बैठे हुए हैं।
हम्म
बिन्नी जी को भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कहा था क्या कि केजरीवाल साहब को छोड़ दीजिए, या भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने सजेस्ट किया था क्या कि केजरीवाल साहब के साथ मिलकर के चुनाव लड़ लीजिए? तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के लोग किसी भी व्यक्ति को, किसी भी दल को तोड़ने जोड़ने का काम नहीं करते हैं।
हम्म
उस दल का जो विचारधारा है, उसका नेतृत्व है, वो तोड़ने और जोड़ने का काम करता है।
हम्म
इसलिए ये प्रश्न का जवाब मैं कैसे दे सकता?
नहीं, उनके अंदर खौफ तो यही पैदा कर दिया आम आदमी पार्टी के अंदर आप लोगों ने शायद।
अब आप खौफ से मरे जाएं तो उसमें भारतीय जनता पार्टी के लोगों की कमी क्या है, ये बात मेरे समझ में नहीं आ रही है।
चल बिन्नी साहब, क्या आम आदमी पार्टी को अपने विधायकों पर भरोसा नहीं है?
अब आम आदमी पार्टी के
हाँ, बहुत बहुत बड़ी बात है।
हाँ
विधायकों पर अगर भरोसा होती तो वो अपने विधायकों के भी स्टिंग कराते हैं कि भाई कहीं दूसरी जगह नहीं भाग करके चला जाए, और नहीं है तो क्यों नहीं है तो अरविंद केजरीवाल साहब बताएंगे इस प्रश्न के बारे में, इसका जवाब तो वो देंगे, वो भारतीय जनता पार्टी के लोग कैसे दे सकते हैं?
ठीक, हम्म चलिए ठीक ठीक है। बिन्नी साहब, क्या भरोसा नहीं है विधायकों पर? आप पार्ट रहे हैं कभी आम आदमी पार्टी का, क्या एक्सपीरियंस था?
मैं आपको
क्या वो विश्वास नहीं है जो होना चाहिए?
मैं आपको हाँ, ये सबसे बड़ा चिंता का विषय यही है कि आम आदमी पार्टी के लोगों को आम आदमी पार्टी, अरविंद केजरीवाल और उनके चार पांच लोगों को अपने किसी विधायक पे कोई भरोसा नहीं।
हम्म
उनको हमेशा शक की नज़र से देखा जाता है कि ये टूट ना जाए, इसका ये ना चला जाए, इसका ये नहीं। इसी वजह से सारी स्थिति पैदा होती है। जिसके घर मजबूत है उसको चिंता करने की आवश्यकता क्या है? अगर उसके 27 विधायक इतने मजबूत है कि नहीं टूट सकते, उस पर इतना कॉन्फिडेंस है तो चिंता का विषय ही नहीं, शांति से बैठेगा आदमी अपने घर में।
हम्म
अगर मेरा तोड़ के दिखाए मेरे विधायकों को कोई, लेकिन उन पर विश्वास नहीं है।
हम्म नहीं, वो तो दावा करते हैं कि हमारे कोई भी विधायक नहीं टूटने वाले हैं, BJP खामखा के हाथ पैर मार रही है।
वो उन्होंने ऑन ऑन कैमरा इस बात को कहा है कि हमने अपने जितने भी विधायक हैं उनके फ़ोन रिकॉर्ड, जितने भी कॉल्स हैं उनको भी रिकॉर्ड करा रहे हैं हम, कौन फ़ोन कर रहा है, कौन बात कर रहा है।
हाँ
और हम उन पे, हमने उनको स्टिंग करने के लिए सामग्री भी दी है, कैमरेज वगैरह जो दिए हैं वो भी दिए हैं, अगर आप रिस्टिंग करो।
हम्म
तो ये सब चिंता का विषय है कि भाई वो अपने लोगों पर विश्वास नहीं करें। अरविंद केजरीवाल को अपने ऊपर विश्वास नहीं है, क्योंकि एक घंटे पहले कोई स्टेटमेंट देते हैं, दो घंटे बाद फिर कुछ स्टेटमेंट देते हैं, कभी कहते हैं मुझे सरकार नहीं चलानी, कभी माफ़ी मांगते हैं, कभी बच्चों की कसम खाते हैं, कभी Congress को गाली देते हैं, कभी बीजे उसका इस तरह की मानसिकता बन गई।
हम्म। हम्म।
जिस आदमी की अपनी विचारधारा क्लियर नहीं है, जिसकी अपनी सोच नहीं है, जो जिसको अपने ऊपर विश्वास नहीं है, तो वो इस तरह की हरकतें करेगा और वही हरकतें हो रही हैं आज।
हम्म। चलिए उमेश जी, क्या ये विश्वास ना करने का कारण है जो इस तरीके की परिस्थितियां आम आदमी पार्टी के सामने आ रही हैं, या फिर जो तमाम चीजें कही जा रही हैं BJP को लेकर या तमाम दलों को लेकर?
देखिए, केजरीवाल भैया को तो अपने वॉलंटियर से विश्वास नहीं है, किसी भी आदमी में विश्वास नहीं है, बस वही चाहते हैं किसी तरह से मैं सरकार बनाऊं, मैं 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 फिर सीएम बन जाऊं और अपनी जो खोई जो साख है मेरी, जो जमीन है, तलाशने की कोशिश कर रहे हैं उसे, और जो सुविधाएं जो चाहते थे, आज आज हालात ये देखिए, पहले कौशाम्बी से दिल्ली गए, दिल्ली से दूसरा बड़ा, बड़ा ऑफिस ले लिया, आज दस महीने के बाद वापस कौशाम्बी आ गए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
क्या स्थिति है ये?
हम्म।
लोग ऊपर चढ़ते हैं, हमारे केजरीवाल नीचे आ रहे हैं, बताओ ये आलम है।
हम्म। चलिए, आम बिल्कुल आम आदमी पार्टी अपनी सियासी जमीन यहां पर तलाश रही है और सवाल यह भी है कि आखिर BJP इन तमाम चीजों के बीच में क्या कुछ कर रही है। आइए आपको एक बार फिर से दिखाते हैं कि आखिर दिल्ली के अंदर राजनीतिक सफर दिल्ली विधानसभा का किस तरीके से रहा है।
केजरीवाल का एक और दांव फुस।
सत्रह मार्च उन्नीस सौ बावन को दिल्ली राज्य विधानसभा का गठन किया गया। यह विधानसभा 10 अक्टूबर 1956 को भंग कर दी गई। 10 साल बाद वर्ष 1966 में मेट्रोपॉलिटन काउंसिल गठित की गई। इसमें छप्पन चुने हुए और पांच मनोनीत सदस्य थे। इन काउंसिल का सदस्य बनने के लिए राजनेताओं में चुनावी जंग हुआ करती थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में संविधान में संशोधन कर संसद ने 70 सदस्यीय दिल्ली विधानसभा के गठन का मार्ग प्रशस्त किया। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत गठित की गई। संशोधन के बाद वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में पहले चुनाव में मदन लाल खुराना की अगुवाई में BJP ने 70 में से उनचास सीटें जीतकर दिल्ली में सरकार बनाई। उन्नीस सौ तिरानवे के विधानसभा चुनाव में Congress को महज 14 सीटों पर संतोष करना पड़ा था। उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव में सियासी गणित उलट गया। BJP का गढ़ समझी जाने वाली राजधानी कांग्रेसी किले में तब्दील हो गई। शीला दीक्षित के प्रदेश Congress अध्यक्ष रहते हुए विधानसभा चुनाव में Congress ने 70 में से इक्यावन सीटें जीतकर BJP को जबरदस्त झटका दिया। उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव में BJP 15 सीटों पर सिमट गई। उसके बाद से अब तक 15 साल बीत चुके हैं। BJP खोई सत्ता को हासिल करने में लगातार नाकाम रही है। 2013 के चुनाव में 15 साल बाद Congress पार्टी 8 सीटों पर सिमट गई और BJP सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी। उसे 32 सीटों पर जीत मिली, पर BJP सबसे बड़ी पार्टी बनने के बावजूद सरकार नहीं बना सकी। वो बहुमत से 4 सीटें दूर रह गई।
वहीं जन आंदोलन से बनी आम आदमी पार्टी ने 28 सीटें जीतकर Congress की 8 सीटों के समर्थन से दिल्ली में सरकार बनाई, जिसमें अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री बने। तो दिसंबर में जब BJP बहुमत से दूर रह गई थी, वही BJP क्या अब सत्ता में आ पाएगी? उपराज्यपाल अगर यहां पर निमंत्रण BJP को देते हैं तो वो कौन से सियासी समीकरण होंगे जिसे लेकर BJP यहां पर सामने आने वाली है? तमाम मेहमान मेरे साथ लगातार बने हुए हैं। बिन्नी साहब, आपके पास आना चाहता हूं, अगर BJP की तरफ से अगर उन्हें निमंत्रण मिलता है उपराज्यपाल की तरफ से, पहले तो सवाल यह है, अगर ऐसा होता है तो विनोद कुमार बिन्नी क्या साथ देंगे?
मैं बता दूं कि मैंने हमेशा स्पष्ट कहा है और आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट कर दूं कि भारतीय जनता पार्टी ने जब दिल्ली में चुनाव लड़ा तो दिल्ली की जनता से कुछ प्रॉमिसेस किए।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने कहा हम तीस परसेंट बिजली के दाम कम करेंगे, पानी पे उन्होंने कहा हम पानी सस्ता करेंगे, महिलाओं के लिए सुरक्षा देंगे, उन्होंने कहा दिल्ली का जो लोकायुक्त है उसको मजबूत करेंगे। तमाम ऐसे मुद्दे जिन्होंने दिल्ली की जनता को जिन मुद्दों पर उन्होंने विश्वास में जिस मैनिफेस्टो में डाला, अगर उन मैनिफेस्टो को उनके पास कौन सा फार्मूला है जिसके तहत वो तीस परसेंट बिजली के दाम कम कर सकते हैं दिल्ली में, अगर उससे हम संतुष्ट होंगे इन सारी कार्यशैली से तो ही हम उनको समर्थन देंगे, अंत समर्थन नहीं देने वाले, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की जनता को गुमराह किया, पचास परसेंट बिजली के दाम कर देंगे, दिल्ली की जनता भोली भाली जनता ठगी गई, कहीं ऐसा तो नहीं भारतीय जनता पार्टी के लोग भी कहीं इस तरह का कुछ फार्मूला वास्तविकता सामने आनी चाहिए, या ये बताएं कि भाई हम ऐसा कर नहीं सकते थे, हमने चुनावी प्रलोभन की वजह से इस तरह की बातें कर दी।
हम्म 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 हम्म
जब तक ये स्पष्ट नहीं होगा, हमें ठोस प्रमाण नहीं मिलेगा, हम जिससे संतुष्ट नहीं हो जाएंगे, जब तक हम उनको समर्थन देने वाले नहीं है। अगर हम उनसे समर्थन, हम उससे सहमत होंगे तो अनकंडीशनल बिना किसी शर्त के हम उनको समर्थन देंगे।
तो मैं ये मानूं बिन्नी साहब कि अगर ये तमाम कंडीशंस पूरी नहीं होंगी तो विनोद कुमार बिन्नी दिल्ली में चुनाव चाहते हैं।
हाँ, मैं तो आज भी चुनाव चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि दिल्ली को किसी भी हाल में सरकार बननी चाहिए।
हम्म
मेरा ये मानना है कि विनोद कुमार बिन्नी विधायक हो ना हो, इसकी इसकी जरूरी नहीं है विनोद कुमार बिन्नी विधायक हो, जरूरी यह है कि दिल्ली में एक चुनी हुई सरकार हो जिससे कि दिल्ली की जनता का भला हो सके।
हम्म हम्म
मेरे विधायक होने ना होने से फर्क नहीं पड़ता, मैं नहीं बनूंगा तो एक्स वाई जेड कोई और बनेगा, लेकिन दिल्ली की जनता के हित के लिए सरकार तुरंत बननी चाहिए।
नहीं बिन्नी साहब, जिन तमाम चीजों का आप जिक्र कर रहे हैं, क्या आपको नहीं लगता कि आम आदमी आम आदमी पार्टी, BJP और Congress के बीच में वो तमाम मुद्दे गौण हुए हैं, जो वास्तविक मुद्दे थे वो एक तरफ हो गए हैं? जिस वक्त दिल्ली के विधानसभा चुनाव थे वो तमाम मैनिफेस्टो जो बार बार आगे किए जाते थे, जिसमें आम आदमी पार्टी पचास फीसदी दाम कम करने की बात करती थी और BJP तीस फीसदी, वो तमाम चीजें एक तरफ हो गई हैं।
हाँ बिल्कुल सच्चाई है।
हम्म
मेरी आम आदमी पार्टी से इसीलिए लड़ाई शुरू हुई ना।
हम्म
उन्होंने कहा हम पंद्रह दिन में जन लोकपाल लागू करेंगे।
हम्म
मैंने कहा भाई पंद्रह दिन हो गए जन लोकपाल लागू करिए।
हम्म
उन्होंने कहा हमारे पास ड्राफ्ट तक तैयार नहीं है। अरे इससे बड़े शर्म की बात क्या हो सकती है।
हम्म
आ, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में पहले सत्र में जब हमने कहा कि भाई आपने तो पूरी दिल्ली में एक पेपर का बंडल उठा के ये दिखाया लोगों को कि भाई हमारे पास शीला दीक्षित के पास खिलाफ जो भ्रष्टाचार के आरोप है पुख्ता सबूत है, आपने एफ I R दर्ज कराई और आप पहली ही मीटिंग में विपक्ष के नेता हर्षवर्धन से प्रूफ मांगते हुए पाए गए, आपके पास कोई प्रूफ है तो दे दीजिए, हम उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं।
हम्म हम्म
तो ये सब दुर्भाग्यपूर्ण बातें हैं। इसका मतलब आपने झूठ बोला लोगों को, आपने शीला दीक्षित के लिए झूठे आरोप लगाए।
हम्म
देखिए, झूठ नहीं बोला, झूठ नहीं बोला, सीधा से पहले पैसे लेके उसे से पैसेज दिया गया कि वो जाए केरल के राज्य राज्यपाल बन जाए।
और उसके उसके अलावा उसके अलावा बिजली पे झूठ बोला। बिजली पे आपने कभी ये थोड़ी कहा था कि हम आपको सब्सिडी देके चंद यूनिट तक आपको डिस्काउंट दे देंगे।
हम्म।
उन्होंने ये कभी नहीं कहा। उन्होंने कहा बिजली कंपनियां और दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित दोनों मिली हुई हैं और ये चोरी कर रही हैं।
हम्म।
इनको जब चोरी को हम पर्दाफाश करेंगे, इनकी जांच करेंगे तो बिजली के दाम पचास परसेंट हो जाएंगे, चाहे वो उद्योगपति हो, मतलब इंडस्ट्री वाला आदमी हो, चाहे कमर्शियल हो, चाहे रेजिडेंशियल हो। जिसका एक लाख बिल आता है उसका पचास हज़ार हो जाएगा, जिसका एक हज़ार आता है उसका पाँच सौ हो जाएगा। ये कहा गया। ये कभी नहीं कहा कि जो दो सौ यूनिट फूकेगा उसको हम सब्सिडी देंगे, पचास परसेंट कर देंगे। ये दिल्ली के साथ जनता के साथ धोखा था। पानी पे सबसे हमने ये बोला कि सात सौ लीटर तक हर घर को स्वच्छ पीने योग्य पानी फ्री देंगे।
हम्म।
ये कभी नहीं बोला कि सात सौ एक लीटर होने के बाद हम दस परसेंट सरचार्ज के साथ पूरी पेमेंट लेंगे।
ठीक। हम्म।
ये दिल्ली के साथ जनता के साथ धोखा है। उन महिलाओं, सीधी साधी महिलाओं के साथ सबसे बड़ा धोखा है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा हम कमांडो फोर्स बनाएंगे, आपने उसकी शुरुआत तक नहीं की।
विनोद साहब, क्या ठीक ठीक है बिन्नी साहब, क्या लगता है कि उस वक्त गलत फैसला हुआ आपको?
हाँ बिल्कुल, मैं मानता हूँ कि मैं, मेरा गलत डिसीजन था। मैं, मुझे लगा जो एक देश में एक विचार चल रहा था, जिस विचार की वजह से इस पार्टी ने जन्म लिया, उस विचार का कत्ल किया अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
लाखों करोड़ों लोगों की भावनाओं के साथ खेला है। जिन लोगों ने अपनी नौकरियां छोड़ी, बस स्टूडेंट्स ने अपने पढ़ाई छोड़ी, महिलाओं ने अपने घर छोड़े, उन लोगों के साथ सबके साथ विश्वासघात हुआ है।
हम्म। हम्म।
आज यंग जनरेशन पूरी गायब है।
हम्म।
अब पीछे जंतर मंतर में प्रदर्शन हुआ, मेरे ख्याल से वहाँ अगर आप दो परसेंट लोग भी कहें तो यंग जनरेशन के लोग नहीं थे।
हम्म।
कहीं हरियाणा से लाके लोग बैठाए गए, कहीं झुग्गियों से लाके बैठाए गए, सारे विधायकों की ड्यूटी लगाई गई कि आप दो दो बस भर के लाइए।
बिल्कुल। हम्म।
उसी पैटर्न पे आप चले गए Congress BJP वाले पे।
हम्म। हम्म।
आज स्थिति यही है। आज सिर्फ मैं इस बात को मानता हूं कि बहुत चंद लोग जो जिनका अपना राजनीतिक बहुत सारी चीज़ें होती हैं धर्म के आधार पे, बाकी लोगों के आधार पे, सिर्फ कुछ लोग जुड़े हैं, बाकी उनका आधार खत्म हो गया है।
हम्म।
पार्टी के कार्यकर कार्यकर्ता आज कहीं नहीं है आम आदमी पार्टी के पास।
चलिए, आधार कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी का खत्म हुआ। ठीक। हाँ।
आज पहले हर गली में टोपी पहने हुए आदमी नजर आता था, आज आप कैमरा लेके पूरी दिल्ली में निकलिए, एक आदमी आपको नहीं मिलेगा कहीं टोपी पहने हुए।
हम्म। हम्म। चलिए ठीक ठीक है दिनेश साहब, आपसे मेरा सवाल यही है, क्या आम आदमी पार्टी जिस तरीके से सत्ता में आई, जिन तमाम मुद्दों को उन्होंने सामने रखा, BJP ने भी सामने रखा, वो पचास फीसदी की बात करते थे, आप लोग तीस फीसदी की बात करते थे, आप लोग अब दिल्ली में सरकार बनाने के ऊपर मंथन जरूर करते हैं, क्या वो तमाम चीजें जो दिल्ली की जनता को मिलनी चाहिए थी, जो पिछले दस महीने से जिन तमाम चीजों से दिल्ली की जनता वंचित है, क्या उनके बारे में मंथन करने के लिए BJP तैयार है?
यह है इसकी वास्तविकता।
बिल्कुल BJP तैयार है। BJP जो कमिटमेंट करती है उस पर BJP अमल करती है और उस पर काम स्टार्ट करती है और उसी की वजह से भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने देश, पूरे देश में पसंद किया।
हम्म। हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी, आपने देखा होगा कि केजरीवाल साहब के जाने के बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी के केंद्र में अपनी मेजोरिटी की सरकार बनाई।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं अपने कथनी और करनी में बहुत ज़्यादा का अंतर नहीं रखती है, इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी पर लोग भरोसा करते हैं।
हम्म।
और मुझे लगता है कि जब दिल्ली में अगर चुनाव की भी स्थिति बनती है और चुनाव होता है तो उसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे मजबूत दल के रूप में अपनी मेजोरिटी में आएगी, जो कि अपनी सरकार बनाएगी।
हम्म। नहीं, सवाल फिर यही है कि आखिर फिर जनता के बीच में जाने से क्यों कतराया जा रहा है? क्या मैंडेट नहीं मिलने का डर है?
ना ना नहीं, जनता में जाने से भारतीय जनता पार्टी न कल कतरा रही थी न आज कतरा रही थी। कल भी भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली पर बोझ नहीं पड़े तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने जब केजरीवाल साहब ने Congress से मिलकर के सरकार बनाया तो आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग न कहीं स्टिंग करने के लिए गए होंगे, न केट कोर्ट में मुकदमा करने के लिए गए होंगे, न एलजी से मिलकर के कहने के लिए गए होंगे इनकी सरकार मत बनने दो।
हम्म।
कहीं आपने देखा था क्या? अगर देखा हो तो आप मुझे बताइए। लेकिन केजरीवाल साहब
नहीं, उस वक्त तो आप लोग भी बी टीम बता रहे थे Congress की, आम आदमी पार्टी को जिसको सत्ता में आने की कोशिश कर रहे थे।
ना तो Congress की बी टीम निश्चित रूप से बता रहे हैं, इसलिए कि Congress की और इनकी मिली जुली बात थी, वो शीला दीक्षित पर कार्रवाई कर रहे थे। अभी उमेश जी ने कहा ये मुकदमा जी मैं इनको जेल में डाल दूंगा जी, शीला दीक्षित से बिजली कंपनियों की साथ गांठ हुई है, इसका मैं
शीला जी को तो सेफ़ पैसेज दिया गया, यहाँ से स्किप
हम्म।
पर्दाफाश कर करके रहूंगा।
करा गया उनको और केरल में जाके उन्हें गवर्नर बना दिया।
तो आखिर जब आप उनचास दिन उनके साथ ही मिलकर के सरकार बना लिए तो क्यों नहीं आपने पर्दाफाश कर दिए भैया?
चलो भैया,
हम्म।
आपको किसी ने रोका था क्या उनचास दिन में? आप एक एफ I R तक करते उनके अगेंस्ट में, जाकर के उस समय कोर्ट में जाते, थाना में जाते, आप सीएम थे, आपके पास पावर थे, आपको तो किसी ने रोका नहीं था। तो इसलिए ये आम आदमी पार्टी क्या कहती है और उसके नेता क्या करते हैं ये सर्वविदित है। और इसके वजह से अभी बिन्नी साहब ने बताया कि वो लोग अपना
दिनेश जी बेटे का फ़र्ज़ तो अद, अदा अदा करना ही था ना केजरीवाल जी को।
हम्म।
जनाधार दिल्ली में खो चुके हैं।
हम्म।
देश में तो कुछ रहा नहीं विशेष, तो दिल्ली में भी वो अपना जनाधार खो चुके हैं।
हम्म।
आप अपना कैमरामैन भेजिए और पूरे दिल्ली को चेक कराइए, तो अब लोग उनके टोपी लगा करके जो चलना बड़ी गौरव की बात समझते थे, अब
हम्म।
आज उनको शर्म आती है।
एक टोपी वाला नजर नहीं आएगा, क्योंकि उसको टोपी लगाते में, केजरीवाल साहब की टोपी लगाते में उसको शर्म आती है।
चलिए ठीक है, उमेश साहब कुछ कहना चाहते हैं?
ये वस्तु स्थिति पूरे दिल्ली की।
सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अरविंद भाई ने शीला जी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया।
हम्म। हम्म।
वस्तुतः बात तो सच्चाई ये है कि वो उनको माँ मानते हैं अपनी। केजरीवाल को उन्होंने पूरा संरक्षण दिया और उसके बाद पता ये लगा केजरीवाल जी ने शीला जी को ऐसा भस्मासुर की तरह जो है भस्म किया कि आज उनकी उनकी पार्टी से सीट चली गई।
अरे उनकी सीट चली गई, वो किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं?
लेकिन फिर भी उन्होंने उनका फिर भी उन्होंने उनका फ़ायदा फ़ायदा किया।
हाँ।
यहाँ उन उन पर केस ना करा के सर के सुनिए सुमित सु, सुमित भाई सुनिए, उनको यहाँ से केरल का उपराज्य राज्यपाल गवर्नर बना के भेजने में तो उनका हाथ है ना सर।
नहीं, वो तो अपनी सीट तक हार गई, उनकी सत्ता सत्ता के जितने जितने समीकरण उनके बन रहे थे वो खत्म हो गए। हाँ। हम्म।
उन्होंने वहां तो उनका उनका साथ दिया ना अपनी माँ का।
चलिए ठीक है, यहाँ पर अगर मैं दिनेश साहब आपसे ये पूछूं, बार बार ये कहा जा रहा है कि BJP के तमाम विकल्प खुले हैं, वो किन विकल्पों की बात की जा रही है?
देखिए, मैं ये बात आपको पहले भी स्पष्ट तौर पर बताया और अभी भी बता रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी न कल बहुत व्यग्र थी सरकार बनाने के लिए, न आज बहुत व्यग्र है सरकार बनाने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन दिल्ली के जनता पर अतिरिक्त बोझ नहीं पड़े तो एक ऑप्शन है कि यदि उपराज्यपाल बुलाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे नेता हैं, जो जिनको ये तय करना है कि हमारी सरकार बनेगी, किस रूपरेखा में बनेगी, हमारे माकूल यदि मैथमेटिक्स बैठता है तो सरकार बनाएंगे।
हम्म। हम्म।
यदि लगता है कि नहीं हमारी सरकार नहीं बनाएगी, हम चुनाव में जाने के लिए तैयार है, उसमें if but का कहाँ प्रश्न खड़ा होता है।
हम्म। नहीं, सवाल यही है ना कि आखिर बार बार जो कहा जाता है कि विधायक संपर्क में हैं, जगदीश मुखी साहब भी कहते हैं कि हमारे साथ जो आम आदमी पार्टी के जो विधायक हैं वो संपर्क में हैं, तो सवाल यह है कि अगर वो संपर्क में हैं तो क्या जो बार बार आम आदमी पार्टी की तरफ से किया जा रहा है या कहा जा रहा है कि आप लोगों को वक्त मिल रहा है, उस वक्त को आप किस तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं?
देखिए, यहाँ कोई आम आदमी पार्टी, मैं शुरू में भी कहा कि केजरीवाल साहब जी के कथनी और करनी में बहुत अंतर है।
हम्म।
उनको भी वक्त दिया गया था तो उनचास दिन में ही दिल्ली को छोड़ करके भाग खड़े हुए।
हम्म।
तो भाई आपको वक्त दिया गया तो कोई परेशानी नहीं है। और यहाँ वक्त देने की क्या बात है, यहाँ कौन किसको वक्त दे रहा है?
हम्म।
यदि एलजी बुलाते हैं, कल अगर वो निमंत्रण पत्र दे दें, भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व मेरा जा करके उनसे मिलेगा, सरकार बनाने की परिस्थिति बनेगी तो सरकार बनेगी, चुनाव में जाने की स्थिति होगी, चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जाने के लिए तैयार है, उसमें कहीं से कोई बट नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक, चलिए बिन्नी, ठीक, ठीक है बिन्नी साहब, क्या दस महीने का वक्त पर्याप्त नहीं था इस बारे में सोचने के लिए कि तीन पार्टियां हैं और तीन में से किसको मौका देना है या उसके बाद चुनाव कराने हैं, बाकी जो जो चुनाव विधानसभा के बाकी राज्यों में होने वाले हैं उनके साथ दिल्ली में चुनाव करवा लिए जाएं?
दरअसल मुझे मैं एक बिल्कुल बात स्पष्ट कर दूं कि भारतीय जनता पार्टी का सबसे पहला इस सबके पीछे का जो मंशा है वो ये है कि किस तरह टाइम पास हो जाए, हमारे अकॉर्डिंग समय आ जाए, हम उसके बाद दिल्ली में चुनाव कराएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये पहली प्रायोरिटी है भारतीय जनता पार्टी की। और इस बीच में कहीं सरकार बन जाए, हम अक्टूबर नवंबर में जो टाइम है इसको किस तरह पास कर जाएं, ये टॉप प्रायोरिटी है।
हम्म। हम्म।
उसमें किसी तरह भी जो भी चल रहा है मुझे लगता है सब लुभावनी बातें हैं कि, कि किसी भी तरह चुनाव को टालने का एक प्रयास है, क्योंकि जनवरी फरवरी में जो सारा देश जानता है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है जनवरी फरवरी में चुनाव हो, जब जब तक चीज़ों के दाम कम हो जाएंगे, कुछ भारतीय जनता पार्टी की जो सेंटर की गवर्नमेंट है वो कुछ थोड़ा बहुत काम कर पाएगी, उसके अकॉर्डिंग ये चाहते हैं कि चुनाव हो, हमारे अनुकूल समय हो जाए, उसके बाद हम चुनाव कराएं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आज की स्थिति में भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह उनको विश्वास नहीं है कि हम दोबारा लौट पाएंगे या हमारी चालीस पैंतीस से ऊपर सीटें पाएंगी।
हम्म। हम्म।
आज अगर दोबारा चुनाव होता है अक्टूबर नवंबर में, तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बता दूं कि बिल्कुल भी किसी भी पार्टी का कोई बहुमत नहीं आने वाला। जैसी स्थिति आज है ऐसी सेम स्थिति अक्टूबर नवंबर में स्थिति पैदा।
यही डर लग रहा है BJP को दिनेश साहब?
हाँ तीनों, हाँ यही।
हम्म।
और आम आदमी पार्टी के पास कोई रास्ता नहीं है, वो सिर्फ चुनाव चुनाव चिल्ला रही है।
हम्म।
उनको पता है अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई तो हमारे पास, हम
देखिए, ऐसा बिन्नी जी का मानना है।
हम्म।
Bharat, हम उनको लगा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई तो हमारा नाम लेने वाला कोई नहीं मिलेगा, हमारा जनाधार खत्म हो जाएगा, अपने कार्यकर्ताओं को रोक नहीं पाएंगे।
हम्म।
क्योंकि उनके अंदर खुद प्रशांत भूषण जी ने एक बहुत बड़ी बात कही थी कि अरविंद केजरीवाल के पास वो क्षमता नहीं है कि वो इसका नेतृत्व कर पाएँ, वो लोगों को संगठित करके रख पाएँ, इस पार्टी का संचालन कर पाएँ।
हम्म।
इस तरह की कैपेसिटी अरविंद केजरीवाल में नहीं है। प्रशांत भूषण बहुत सीनियर आदमी है इस पार्टी के, उन्होंने इतना बड़ा सवाल पिछले दिनों लगाया और कहा कि भाई अरविंद केजरीवाल में वो क्षमता नहीं है, किसी को अपनी जो पार्टी के नेतृत्व किसी और को सौंप देना चाहिए।
हम्म। चलिए ठीक, चलिए ठीक है। तो दिनेश जी आखिरी कमेंट आपसे लेना चाहता हूं, क्या इसी चीज का इंतजार किया किया जा रहा है कम शब्दों में कि वक्त मिले आप लोगों को कि जब सरकार की स्टेबिलिटी आ जाए?
इन चीज़ों को नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है कि वक्त मिले, वक्त भारतीय जनता पार्टी के चाहने से न मिलने वाला है।
हम्म।
आप भी जानते होंगे सारी बातें संविधान से जुड़ी हुई है, तो वक्त भारतीय जनता पार्टी के चाहने से न मिलने वाला है और नहीं मिलने वाला है, ऐसा मेरा मानना नहीं है।
हम्म। हम्म। चलिए हाँ जी उमेश जी, आ, आ, आ,
वो संवैधानिक चीज़ें हैं, वो एलजी साहब समझते हैं कि
सर मैं मैं ये कहना
आखिर
किसको बुलाना है, कब वक्त
चाहता हूँ कि
कम शब्दों में।
देना है और नहीं देना है।
दिल्ली में दिल्ली में फ्रेश चुनाव हो, एक जिम्मेदार सरकार आए, जनता के जो कार्य रुके हुए हैं वो कार्य कराएं, जनता को जो समस्या को।
हाँ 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 बिल्कुल। और दिल्ली की जनता पिछले दस महीने से अब तक बिना सरकार के तरस रही है, उस जनता को कम से कम सरकार मिले। विकल्प क्या होंगे इस पर उन तमाम संस्थानों को जो कहीं ना कहीं सरकार के लिए उत्तरदायी हैं उन्हें सोचने की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। वहीं सुदर्शन न्यूज का आज का सवाल है।
क्या बदले हालात में दिल्ली में चुनाव होने चाहिए?
आप अपने जवाब हाँ या ना में भेज सकते हैं। जवाब के लिए आप एसएमएस कर सकते हैं। एसएमएस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाएं, एस यू डी लिखें, फिर स्पेस दें, फिर अगर आपका जवाब हाँ है तो यस लिखें और अगर ना है तो नो लिखें। इस मैसेज को आप शून्य आठ सात पांच शून्य शून्य चार सात आठ पांच पांच पर भेज दें। आप अपने जवाब हमारी website www.sudarshannews.com पर जाकर भी दे सकते हैं। सवाल का जवाब अगले दिन रात 9 बजे के शो में दिखाया जाएगा।
तो साथ ही साथ आप इस तमाम सवालों के जवाब हमें पहुंचा सकते हैं और बता सकते हैं आखिर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, दिल्ली में चुनाव होने चाहिए या नहीं। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन न्यूज़। जय हिंद।